हेलो दोस्तों, मैं उमाशंकर आपको अपना channel tricky by US Gupta में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं nmms examination 2023 का मैथ का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अर्थात वीवीआई क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो आप लोग को 22 अगस्त के होने वाले एग्जाम में धम धमाका मचा देगा दोस्तों। अर्थात 20 में से 20 क्वेश्चन इसी वीडियो में से आएंगे, इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हो सके तो मेरे चैनल को शेयर तथा सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को मैथ के सवाल को 10 सेकेंड में स्वाहा करने का ट्रिक बताने वाला हूं, वो भी माइक्रो ट्रिक, जिसे आप चुटकियों में कर सकते हैं दोस्तों। इसीलिए आप वीडियो पर बने रहें और जितना हो सके मेरे चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करना नहीं भूले दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं, जो आप लोगों को 22 जनवरी को होने वाले एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा दोस्तों। इसीलिए आप इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए, यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है चार बटा नौ अनुपात वाट इक्वल टू माइनस आठ बटा पंद्रह। तो इसको हल करने के लिए यहाँ पर हम लोग यहाँ पर हम लोग लिखेंगे चार बटा नौ, अनुपात मतलब होता है भागा, भागा एक्स बटा यहाँ पर y equal to minus eight बटा पंद्रह करेंगे। तो यहाँ पर भागा को अगर हम लोग उसको उलटते हैं तो गुना हो जाता है, अर्थात यहाँ पर हो जाएगा फोर बटा नाइन गुना वाई बटा एक्स इक्वल टू माइनस आठ बटा पंद्रह हो जाएगा। इसको अगर हम फोर से काटते हैं तो माइनस टू बार में कट जाता है, और इसको हमको थ्री से काटते हैं तो तीन बार में, और यहाँ पर पाँच बार में कट जाएगा। और कोर्स मल्टीपल करने पर एक्स बटा वाई बराबर हमको आंसर आ जाता है माइनस फाइव बटा सिक्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ कह रहा है यदि फाइव के power two x plus one भागा पच्चीस बराबर एक सौ पच्चीस है तो x का मान क्या होगा। तो यहाँ इसके करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है जो यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग करते हैं फाइव के power two x plus one, यहाँ डिवाइड है, इसको हम लोग पच्चीस को फाइव के पावर टू कर देते हैं बराबर पाँच के पावर तीन कर देते हैं। यहाँ भागा में है तो भागा में पावर घटता है तो यहाँ हो जाएगा two x plus two minus two के फाइव के पावर इतना हो जाएगा और यहाँ फाइव के पावर थ्री हो जाएगा। तो यहाँ देख रहे हैं तो टू के two x minus one equal to यहाँ पर थ्री, यहाँ टू एक्स उधर चल जाएगा तो थ्री प्लस वन हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा फोर बाई टू, कट करने पर टू। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी लघुत्तम संख्याओं को पंद्रह हजार तीन सौ साठ सत्तर में के साथ जोड़ना पड़ेगा ताकि वह पूर्ण वर्ग बन जाए। तो इसके लिए हम लोग वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल निकालने के लिए हम लोग पीछे से जोड़ा मिलाएंगे, इसका जोड़ा हो गया, इसका जोड़ा हो गया, यहाँ पर एक से डिवाइड देंगे, वन से वन कट जाएगा, इसके बाद टू बचेगा, इसके बाद यहाँ पर उतारेंगे तिरपन हो जाएगा, यहाँ पर टू बैठाएंगे, यहाँ पर भी टू बैठाएंगे तो दो दूना के चार हो जाएगा, दो दूना के चार हो जाएगा, फिर उसको घटाएंगे तो नाइन हो जाएगा, इसके बाद सेवन और जीरो उतारेंगे, इसके बाद यहाँ जोड़ने पर हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। तो चौबीस के बगल में क्या बैठाएं कि गुना करने पर वह संख्या आ जाए। तो यहाँ पर चार बैठाते हैं तो चार बैठाते हैं तो चार चौके सोलह, सात नौ, अर्थात यहाँ पर छः संख्या जोड़ने पर पूर्ण वर्ग बन जाएगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यहाँ x बराबर दस दिया हुआ है और यहाँ फोर एक्स स्क्वायर प्लस बीस एक्स प्लस चौबीस का मान ज्ञात करने के लिए कह रहा है। अर्थात यहाँ पर x का मान बिठाते हैं तो x का मान यहाँ पर दस बिठाते हैं, दस दहा में सौ हो जाएगा और यहाँ पर दस गुने बीस करते हैं तो दो सौ हो जाएगा और यहाँ पर पच्चीस कर देते हैं, अर्थात छः सौ पच्चीस it is right answer हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं तो यहाँ लिखा है यदि x minus one by एक्स इक्वल टू छः हो तो x square plus one by x square का मान क्या होगा। तो यहाँ पर हम लोग देखिए, यहाँ पर अगर यहाँ पर माइनस दिया हुआ रहेगा तो हम लोग को कुछ नहीं करना है, जो इसका बराबर के बाद जो संख्या दिया हुआ उसको स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ स्क्वायर कर देंगे, छः का स्क्वायर। और यहाँ पर देखेंगे अगर यहाँ माइनस दिया हुआ है तो यहाँ पर हम लोग प्लस टू कर देंगे, और अगर यहाँ पर प्लस प्लस में दिया रहेगा तो हम लोग माइनस टू कर देंगे। तो यहाँ छः का स्क्वायर करेंगे, छः छः छत्तीस, छत्तीस में दो ऐड करते हैं तो यहाँ हो जाता है अड़तीस, इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा इसका अड़तीस। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ये हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए कह रहा है पच्चीस a square minus four a square plus अट्ठाईस बी सी माइनस उनचास सी स्क्वायर है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग पच्चीस को तोड़ते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव ए स्क्वायर, और इसमें हम यहाँ पर इसको ब्रैकेट में लिखते हैं और यहाँ पर हम माइनस यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा फोर बी स्क्वायर माइनस अठारह बी सी प्लस उनचास सी स्क्वायर। यहाँ पर हम लोग फाइव ए का स्क्वायर करते हैं। यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं तो a plus b, a square plus b square minus two a b है, अर्थात इसको तोड़ने पर यह हो जाता है फोर बी, यहाँ पर माइनस है इसीलिए माइनस सेवन सी का स्क्वायर। तो यहाँ पर देख रहे हैं a square minus b square है, इसीलिए इसका अगर हम लोग तोड़ते हैं तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, यहाँ पर जो देख रहे हैं तो इसका आपका right answer option number two हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है किसी कक्षा में लड़के तथा लड़कियों की संख्या का अनुपात सात अनुपात पाँच है तो लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से आठ अधिक है, तो कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या कितना है। तो सबसे पहले हम लोग अनुपात को हटाने के लिए x मानते हैं, तो यहाँ लड़कों की संख्या अर्थात b बराबर हो जाएगा सेवन एक्स और g बराबर हो जाएगा फाइव एक्स। तो यहाँ पर कह रहा है लड़कों की संख्या लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या से क्या है, एक यहाँ पर आठ अधिक है, अर्थात यहाँ पर हो जाएगा जैसा कि यहाँ देख रहे हैं, इसमें यहाँ पर हो जाएगा सेवन एक्स बराबर फाइव एक्स प्लस एट, अर्थात सेवन एक्स में से five x equal to eight हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स इक्वल टू यहाँ पर एट हो जाएगा और एक्स इक्वल टू एट को कट करेंगे टू से तब फोर हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर एक्स का मान फोर आ जाता है, अर्थात यहाँ एक्स का मान फोर आ गया। तो यहाँ पर कह रहा है टोटल कितना है, तो यहाँ पर अनुपात दिया है सात और पाँच, तो सात पाँच को जोड़ेंगे तो बारह एक्स हो जाएगा। तो बारह गुने एक्स का मान फोर आया था, तो मल्टीपल करने पर बरचौ अड़तालीस, अर्थात राइट आंसर अड़तालीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, यहाँ दिया हुआ है यदि फोर पी इक्वल टू सैंतालीस का स्क्वायर माइनस तैंतालीस का स्क्वायर तो पी का मान क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फोर पी इक्वल टू, तो यहाँ देख रहे हैं A square minus B square, तो इसको एक बार प्लस में करते हैं तो प्लस में करते हैं तो इसको ऐड करने पर नब्बे हो जाएगा और दोनों का अंतर करते हैं तो यहाँ पर फोर हो जाएगा। फोर से फोर कैंसिल करेंगे तो राइट आंसर हमको मिल जाएगा नब्बे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नब्बे, क्योंकि हम जानते हैं A square minus B square formula होता है A plus B into A minus B. अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन कर रहा है किसी संख्या में पच्चीस पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत घटाने पर सतासी होता है तो वह संख्या क्या है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग मानेंगे वह संख्या क्या है, x है। तो x में से माइनस कर रहा है तो x का कितना प्रतिशत, सैंतालीस पूर्णांक एक बटा, अगर इसको तोड़ते हैं तो पचपन पूर्णांक पचपन बटा टू, और यहाँ प्रतिशत का मान सौ हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा सतासी। अगर हम इसको कट करते हैं, पाँच से कट करते हैं तो ग्यारह, और इसको पाँच से काटते हैं तो यहाँ पर चालीस बार में कट जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स माइनस ग्यारह, ग्यारह एक्स बटा चालीस इक्वल टू सतासी। इसको घटाने के बाद अगर हम लोग एलसीएम लिखे लिखते हैं तो यहाँ चालीस हो जाएगा, और चालीस एक्स में से ग्यारह एक्स इक्वल टू हो जाएगा सतासी। अगर ग्यारह चालीस एक्स में से ग्यारह एक्स को घटाते हैं तो यहाँ पर मिलेगा उनतीस एक्स बराबर हो जाएगा सतासी गुने चालीस। तो उनतीस सौ काटते हैं तो सतासी कट जाएगा तीन बार में, अर्थात एक्स बराबर हमको यहाँ पर हो जाएगा बारह सौ, नहीं सॉरी, यहाँ पर एक्स बराबर एक सौ बीस राइट आंसर। तो नवासी और सेवेंटी नाइन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ बीस आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किसी मशीन का मूल्य हर साल बीस प्रतिशत ह्रास होता है, यदि उस मशीन का वर्तमान मूल्य एक लाख साठ हजार रुपया है तो पिछले साल का उसका मूल्य क्या होगा। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ देखिए दिया हुआ है, यहाँ इतना दिया हुआ है, इसमें ह्रास होता है अर्थात बीस प्रतिशत ह्रास होता है, तो हमको निकालना है वर्तमान मूल्य निकालना होगा। तो उसके लिए हम लोग हंड्रेड को ऊपर कर देते हैं और यहाँ कितना बीस प्रतिशत ह्रास हुआ अर्थात कितना हमको मिला अस्सी, तो अस्सी से इसको काट करेंगे एक, यहाँ देखिए वन जीरो से वन जीरो यहाँ काट देते हैं, इसको यहाँ से काटेंगे तो टू बार में, और यहाँ कितना one two three four, one two three four, अब एक यहाँ पर हो, अर्थात यहाँ पर आया बीस दो लाख, अर्थात राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, कोई डीलर लागत मूल्य पर बीस प्रतिशत बढ़ाकर वस्तु की वस्तुओं की सूची बनाता है तथा वह दस प्रतिशत की छूट देता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं हमारा सीपी है, सीपी है सौ रुपया, जिसमें वह दस प्रतिशत बढ़ा देता है अर्थात उसे कर देता है एक सौ बीस रुपया, और एक सौ बीस रुपया में हमको दस प्रतिशत डिस्काउंट देता है, अर्थात दस प्रतिशत डिस्काउंट देता है तो दस प्रतिशत छोड़ता है तो हमसे लेता कितना है नब्बे, तो नब्बे बटा सौ, ये जीरो से कैंसिल, ये जीरो से कैंसिल, ये जीरो से कैंसिल, तो बारहवा नौ बारह नवा ये टोटल से अर्थात एक सौ आठ रुपया में हमको देता है। तो बताइए सौ रुपया का सामान था उसको एक सौ आठ रुपया में बेचा तो उसको कितना प्रॉफिट हुआ, तो सौ, एक सौ आठ में से सौ घटाते हैं तो आठ, आठ प्रतिशत उसको राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक छात्रावास में पचहत्तर छात्रों के लिए चौबीस दिनों के खाद्य का प्रबंध किया गया अर्थात खाने के लिए किया गया। यदि पंद्रह छात्र छात्रावास छोड़ दिए जाते छोड़ दिए तब कितने दिनों तक खाद्य पदार्थ चलेगा। अर्थात यहाँ देखिए पचहत्तर दिन, पचहत्तर यहाँ छात्र थे जिसके लिए चौबीस दिन का खाना था, जिसमें से पंद्रह सात छात्र चले जाते हैं, मतलब वहाँ छोड़ देते हैं, तो बस से कितना है साठ। तो इतना को हम कट करते हैं, इसको बारह से काटते हैं तो टू बार में, इसको काटते हैं तो पाँच बार में, और पाँच से इसको काट देते हैं तो पंद्रह बार में, तो पंद्रह दुना के तीस, अर्थात राइट आंसर तीस हो जाएगा। तो यहाँ से थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा कि अगर विद्यार्थियों की संख्या घटेगा तो दिन ज़्यादा होगा, अगर विद्यार्थियों की संख्या बढ़ेगा तो दिन कम होगा। इस तरह से हम लोग बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ कह रहा है, कोई गाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलकर गंतव्य स्थान पर पहुंचने में दो घंटे लेती है, वही गाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने पर उसी गंतव्य स्थान पर पहुंचने में कितना समय लेगा। तो यहाँ देखिए कह रहा है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, अर्थात वह दो घंटा में कितना दूरी चलता है, तो डिस्टेंस वहाँ चलता है 120 किलोमीटर। तो हम जानते हैं डी बराबर होता है एस टी, तो हमको यहाँ निकालना है टी, तो टी बराबर हो जाएगा डी बाई एस। तो यहाँ डिस्टेंस हमारा दिया हुआ है कितना 120, और यहाँ पर स्पीड कितना दिया हुआ है 80। इसको हम कट करते हैं, इतना जीरो से जीरो कैंसिल करते हैं, फोर से काटते हैं टू, इसको काटते हैं फोर से थ्री बार में, अर्थात थ्री थ्री बाई टू, अर्थात इसको घंटा में करेंगे तो एक घंटा तीस मिनट राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। किसी परीक्षा में कुल परीक्षार्थी पैंसठ प्रतिशत उत्तीर्ण होते हैं, यदि अवतीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 420 है तो कुल कितने विद्यार्थी है। तो यहाँ पर देखिए पास होने का बता रहा है पैंसठ प्रतिशत, तो फेल होने का कितना हो जाएगा तो पैंतीस प्रतिशत। तो यहाँ पर पैंतीस प्रतिशत बराबर यहाँ दिया हुआ है 420, तो पैंतीस प्रतिशत को हम हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट करेंगे, अर्थात यहाँ पैंतीस बटा कर देंगे बीस बटा सात, कट करने पर यह हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से जिस तरह से इसमें बीस बटा सात किए हैं तो चार सौ बीस गुने बीस बटा सात करते हैं तो सात से इसको कट करते हैं तो कितना बार में कट जाएगा, छः बार में कटेगा, तो छः दूनी छः, छः बार में अर्थात साठ बार में कट जाएगा। तो साठ गुने बीस करते हैं तो बारह सौ, अर्थात इसका right answer option number two होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है दो नल एक हौज को क्रमशः दस घंटे तथा बारह घंटा में पूरा भर भर पाती है और तीसरा एक तीसरा नल उसको पूरे घंटा दस बीस घंटा में खाली कर देती है। यदि दो तीनों नलों को एक साथ चला दिया जाए तो हौज कितने समय में पूरा भरेगा। तो यहाँ देखिए भरने के लिए कह रहा है पूरा भरने के लिए तो प्लस हो जाएगा, खाली करने के लिए कहेगा तो माइनस। तो यहाँ पर करेंगे वन बाई टेन plus one by twelve minus one by twenty. इस सब का एलसीएम निकालते हैं तो साठ एलसीएम हो जाएगा। दस से डिवाइड करेंगे तो कितना बार में कटेगा, छः बार में, सॉरी हाँ दस से काटेंगे तो छः बार में यहाँ छः हो जाएगा। इसको हम काटते हैं तो यहाँ पर फाइव हो जाएगा। इसको यहाँ पर हम काटते हैं थ्री हो जाएगा। इस तरह से यहाँ हो जाएगा। और इसके बाद हम लोग यहाँ देखते हैं माइनस यहाँ पर थ्री हो जाएगा। इसको जोड़ेंगे तो ग्यारह, ग्यारह में से थ्री घटाइए घटाएंगे यहाँ साठ हो जाएगा, अर्थात ग्यारह में से थ्री गया तो कितना होगा, एट बटा साठ, एट बटा साठ होगा। इसको कट करेंगे तो यहाँ फोर से काटेंगे तो यहाँ टू हो जाएगा, यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा, अर्थात पंद्रह को आधा करेंगे तो साढ़े सात घंटा, अर्थात सात घंटा तीस मिनट राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कर रहा है समांतर चतुर्भुज के किन्हीं दो संलग्न कोणों का अर्धक प्रतिरोध प्रतिच्छेद करता है कितना डिग्री पर, तो हो जाएगा नब्बे डिग्री पर। इसका राइट आंसर फोर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किसी समलंब का क्षेत्रफल 180 cm square है तथा इसकी ऊंचाई 9 cm है। यदि समांतर भुजाओं में से एक दूसरे से 6 मीटर अधिक लंबा है तो समांतर भुजाओं की अधिक लंबाई क्या होगा। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं इसका क्षेत्रफल बराबर होता है ए बराबर होता है A plus B by two into H. तो यहाँ क्षेत्रफल दिया है 180 बराबर ए प्लस बी नहीं दिया हुआ है बटा टू, और यहाँ पर एच दिया है नाइन, नाइन से इसको कट करेंगे तो बीस बार में कट जाएगा। अब इसको टू से मल्टीपल करेंगे तो चालीस हो जाएगा, चालीस ए प्लस बी। इसके बाद कह रहा है कि यहाँ पर दो समांतर में से एक भुजा जो छः सी एम अधिक है, अर्थात इसको हम आधा करते हैं, दो पार्ट में तोड़ेंगे तो बीस और बीस होगा, जिसमें से छः अधिक है, अर्थात जो सबसे बड़ी लंबी भुजा कह रहा है छः अधिक है, तो यहाँ सत्रह, अगर हम चालीस में से चालीस में से सिक्स घटाते हैं तो यहाँ मिलता है चौंतीस, चौंतीस को दो पार्ट में तोड़ेंगे तो यहाँ मिलेगा सत्रह, और सत्रह में छः अधिक है, अर्थात सत्रह में छः जोड़ते हैं तो तेईस हो जाएगा। इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो तेईस राइट आंसर यह हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कर रहा है, सात संतरे दस रुपये में खरीदे जाते हैं और छः संतरे पंद्रह रुपये में बेचे जाते हैं, तो इसका प्रतिशत क्या होगा। तो ऐसा क्वेश्चन रहेगा तो जस्ट आपको कोर्स मल्टीपल कर देना है। तो यहाँ पर देखिए पाँच गुने पंद्रह करेंगे तो पचहत्तर हो जाएगा, ये प्रॉफिट के लिए होता है पचहत्तर। और यहाँ पर दस गुने कर देंगे तो हो जाएगा साठ, और बाटा क्रय मूल्य अर्थात क्रय मूल्य हमारा यहाँ पर साठ है। इसको अगर गुने प्रतिशत निकालने के लिए प्रतिशत प्रतिशत करा है तो सौ से मल्टीपल करेंगे। यहाँ पर घटाएंगे तो यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा बटा साठ हो जाएगा गुने सौ हो जाएगा। पंद्रह से काटेंगे चार बार में और चार से कट करेंगे पच्चीस बार में, इसीलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार पच्चीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन यहाँ देखते हैं, करा किसी बेलन का व्यास चौदह सी एम है और वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल दो सौ बीस से है, तो आयतन निकालना है। तो हम जानते हैं ए बराबर होता है pi r square into h. Pi का मान यहाँ पर बाईस बटा, यहाँ देखिए ए बराबर दिया है दो सौ बीस, पाई का मान बैठाते हैं बाईस बटा सात गुने करते हैं त्रिज्या यहाँ पर व्यास दिया हुआ है तो इसको हाफ कर देंगे तो हो जाएगा त्रिज्या चौदह बटा चौदह बटा टू गुने एच नहीं दिया है, एच निकालना है। तो यहाँ देखिए अगर इसको हम कट करते हैं तो कट जाएगा दस बार में, इसको हम हाफ करते हैं तो पाँच बार में कट जाएगा, इस सात बार में सात कट गया। इसको अगर हम टू से डिवाइड करते हैं तो सात बार में कट जाएगा, और इसको हम मल्टीपल कर देते हैं तो हमारा हो जाएगा
छोटू लाइन है का रे छोटू?
यहाँ बाईस बटा सात सौ सात से कैंसिल कर देते हैं। इस तरह से इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर इतना हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है निम्न में से किस चतुर्थांश में माइनस सेवन और माइनस वन होता है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे चतुर्थांश। तो यहाँ जो देख रहे हैं इसको प्रथम चतुर्थांश कहते हैं, इसको द्वितीय चतुर्थांश कहते हैं, इसको तृतीय चतुर्थांश कहते हैं, इसको चतुर्थ चतुर्थांश कहते हैं। तो सबसे पहले कोई भी निर्देशांक में भुज होता है, इसके बाद कोटि होता है। तो भुज को हम लोग एक्स कहते हैं और कोटि को वाई कहते हैं। तो यहाँ देखिए ये एक्स लाइन है जिसको एक्स रेखा, ए रेखा, इसको ऊर्ध्वाधर रेखा कहते हैं। यहाँ पर एक्स का रहा है इसलिए यहाँ पर प्रथम पर चतुर्थांश में प्लस प्लस होगा, इसमें माइनस प्लस होगा, इसमें माइनस माइनस होगा और इसमें प्लस माइनस होगा। तो यहाँ पर हमारा दिया है माइनस सेवन माइनस वन जो हमारा तृतीय चतुर्थांश के अंतर्गत आएगा, इसलिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आई होप यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।